हेलो बहुत सब्सक्राइब आपका स्वागत है कॉमर्सी पाटशाला में आई होब कि आप लोग काफी अच्छे होंगे और आई होब कि आपकी एग्जैमिनेशन की प्रपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी मैं बात पर चाहूँगा उन सारे स्टुडेंट्स के साथ यह उने भी हाली में अपका अप्राइड मिशन लिया है लेकिन उनको अभी तक स्टुडी मैटरियल नहीं मिल पाया है तो मैं आपको बताने वाला होगी किस तरीके से आप अपने स्टुडी मैटरियल को एकनों के स् अप्राइड के वेडियोह मिलेंगे स्टुडी के प्रपरेशन के लिए एक्जाम के प्रपरेशन के लिए साथिसाथ अगर आपको स्टुडी मैटरियल डाउन लोड करना है एकनो का पीखॉम का और एक कॉमको और को तो कैसे करना है यह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप अपने स्क्रीन पर देख पारे हो वेबसाइट है वह हमारा खुला हुआ है यहां पर देखो commerceeparts.blogspot.com यह जो हमारा लिंक है यह हमारे website का link है commerceeparts.blogspot.com यह जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पारे हैं इसी तरीके साथ आपको गूगल पर टाइप करना है, एंटर का बटन दबाना है, एंटर का बटन दबाने के बाग यहां बहुत सारी चीज़े आपको दिखेंगी, Home, About, CEP, Becom, ब्ला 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 यहां नीचे में, बाद में आपको आना है, इसके उपर आपको क्लिक करना है, आप जैसे ही इसके उपर क्लिक करेंगे, एक पेज आपके सामने खुल जाएगा, इस पेज में आपको नीचे की तरफ आना है, और यहां पर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हो, इगनू Study Material Status Quick Links, नीचे की तरफ जब आप आओगे, तो आपको डाउनलोड, स्टडी मेटरियल, बीकॉम, ओल्ड, बीकॉम, नियू और इगनू का एमकॉम, study material जो m.com का है वो download करने का option आपको यहाँ पर दिखेगा आपको बस download कर लेना है यहाँ पर देखो m.com लिखा हुआ बगल में click here है इसके उपर मैं जैसे ही click करूँगा एक window खुलेगा जहाँ पर जा करके आप ignore m.com के first year यह हमारा first year है ठीक है आई बीओ वन से लेकर कि आई बीओ शिक्स और उसके बात यह हमारा है second year आप यहाँ से सारे के सारे books जो है download कर सकते हो बहुत ही आसानी से और books को download करने के बाद आप self study कर सकते हो साथी साथ इनी सारे books के topics के उपर जो है हम videos बनाते हैं साथी साथ content जो हमारे website पे है वो available है आपको बस हमारे website पे visit करना है इगनू m.com पे आपको click करना है click करने के बाद suppose आप mco1 की study कर रहे हो mco1 के उपर click करेंगे नीचे आजेंगे यहाँ पर unit wise आपको questions मिलेंगे इन सारे के सारे questions में click here का button जो है वो activated है आप जैसे ही click here के उपर click करोगे आपको इस particular सवाल का जवाब जो है आपको screen पे देख जाएगा जिसको पढ़के आप exam में बहुत ही असानी से अच्छे marks लापाऊगे ठीक है तो आई होब कर आपको यह वीडियो पसंदा होगा पसंदा है तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करों मिलते हैं अगले वीडियो में अपना ख्याल रखो बाबाई थैंक यू